नमस्कार, मैं Rajesh Gupta, Assistant Professor in Chemistry, Government College Sawai Madhopur, आप सभी का स्वागत करता हूँ। डियर स्टूडेंट्स, ENTROPY से रिलेटेड लेक्चर सीरीज में हम इस लेक्चर के अंदर डिस्कस करने जा रहे हैं entropy changes for ideal gases, यानी कि आदर्श गैसों के अंदर ENTROPY परिवर्तन किस प्रकार से होता है उसे हम यहाँ पर देखेंगे। इससे पहले के लेक्चर के अंदर हम entropy changes for, uh, various system की हम डिस्कस कर चुके हैं और जहां पर हमने entropy as a function of temperature and volume and entropy as a function of temperature and pressure और उन सब चीज़ों को हमने डिस्कस किया था और entropy as a criterion for spontaneity and equilibrium को भी हम डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि ENTROPY चेंजेस जो है वो IDEAL GAS यानी कि आदर्श गैसों के लिए किस प्रकार से होता है, उसे यहाँ पर हम देखेंगे। यहाँ हम शुरुआत कर रहे हैं यहाँ पर हीट कैपेसिटी और कांस्टेंट वॉल्यूम के साथ में, यानी कि स्थिर आयतन पर ऊष्माधारिता के आधार पर। कैसे परिभाषित करते हैं? स्थिर आयतन पर ताप के सापेक्ष आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन की दर क्या कहलाती है? स्थिर आयतन पर ऊष्माधारिता, यानी कि the change in the internal energy with respect to the temperature at constant volume is known as heat capacity at constant volume. इसे हम इस प्रकार से डिफाइन करते हैं। चूँकि इंटरनल एनर्जी एक एग्जैक्ट डिफरेंशियल होता है, एग्जैक्ट फंक्शन होता है, तो इसे हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि du बराबर सी वी डी टी। हमें ये पता है कि ds बराबर, जो कि उष्मागतिकी के प्रथम और द्वितीय नियम से हमें प्राप्त होता है, ds बराबर one by T D U plus P by T D V. तो यहाँ पर हमने डी यू का जो मान है सी वी डी टी, वो यहाँ पर हमने डी यू का मान यहाँ पर हमने सी वी डी टी रख दिया, तो C V by T D T plus और पी बराबर हम जानते हैं पी वी बराबर एन आर टी से हम निकाल सकते हैं। ये पी वी बराबर एन आर टी से पी बराबर N R T by V हमने यहाँ पर निकाल लिया, तो N R T by V D V. आप देख सकते हो यहाँ पर कि टी से ये टी जो है वो कैंसिल हो गया, तो हमारे पास में क्या रह गया, डी एस बराबर C V by T D T plus N R by V D V. ये इक्वेशन नंबर आपकी वन बन गई है। हम ये देख चुके हैं ऑलरेडी कि जो ENTROPY है वो फंक्शन होता है ताप और आयतन का, तो उनका एग्जैक्ट डिफरेंशियल को हम इस प्रकार से ले सकते हैं कि डी एस बराबर del S over del T at constant V D T plus del over at divided by del V at constant T D V, यानी कि ENTROPY का एक बार ताप के सापेक्ष स्थिर आयतन पर अवकलन और उसके पश्चात इस ENTROPY का स्थिर आयतन पर स्थिर ताप पर आयतन के साथ में अवकलन, इसे हम इस प्रकार से व्यक्त करते हैं। अब हम यहाँ पर क्या है कि जो फैक्टर्स हैं, इस dV के जो फैक्टर हैं, इन दोनों को आपस में कंपेयर करेंगे। तो हम देख सकते हैं इक्वेशन नंबर ये टू है, तो इक्वेशन वन और टू को हम कंपेयर करें तो ये हम देख सकते हैं इस प्रकार से ये del S over del V at constant T बराबर एन आर बटा वी आपको प्राप्त हो जाता है। ये डेल एस बटा del V at constant T बराबर एन आर बटा वी यहाँ पर ये प्राप्त हो गया। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि एन आर और बटा वी का जो पूरा मान है वो धनात्मक राशि होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि स्थिर ताप पर आयतन में वृद्धि होने से ENTROPY का जो मान है वो बढ़ता है। ये हमने यहाँ पे इसे लिख रखा है, since N R by V is a positive quantity, इसीलिए del S by del V at constant T should be positive. So in isothermal यानी कि समतापी परिवर्तन के दौरान यदि आयतन में वृद्धि होती है तो ENTROPY का मान भी क्या होगा, बढ़ेगा। तो एक तो हमने यहाँ पर इसे डिफाइन किया। उसी इक्वेशन को, ये जो इक्वेशन नंबर वन जो अब प्राप्त हुई थी हमें, यदि इसे किसी निश्चित परिवर्तन के लिए हमें देखना हो तो हम इसका क्या करेंगे, कोई एक निश्चित परिवर्तन यदि है किसी ताप टी वन से टी टू तक तो उसका हम इंटीग्रेशन कर देंगे। तो हम उसे इस प्रकार से लिख सकते हैं, डेल्टा एस बराबर integration over T one to T two C V by T D T plus N R, चूँकि एन मोल की संख्या और गैस नियतांक स्थिरांक है तो उनसे हमने इंटीग्रेशन साइन के बाहर रख दिया, तो V one V two D V by V. अब यहाँ हमें इसे इंटीग्रेशन करना है तो वन बाई टी जो वेरिएबल है उसका इंटीग्रेशन कैसे होता है वो ये हमने यहाँ समझा रखा है। C V by C V natural log T two by T one इसका सॉल्यूशन आता है। ये N R natural log V two by V one कैसे आता है ये हम ध्यान देख सकते हैं। यदि कोई राशि वन अपॉन एक्स है तो उसका इंटीग्रेशन होता है नेचुरल लॉग ऑफ एक्स, पर चूँकि वो किसी एक डेफिनेट इंटीग्रल के लिए यदि है तो एक से दो परिवर्तन यदि हो रहा है तो उसे हम लिख सकते हैं इस प्रकार से एक से दो। इसका मतलब ये होता है कि एक बार आप दो रखेंगे फिर माइनस करके एक बार एक रखेंगे, तो natural log of two minus natural log of one. तो लॉग में लॉग ए बटा ए माइनस बी का मतलब होता है लॉग ए बटा बी, तो natural log of two by one. तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि वन बाई टी का इंटीग्रेशन क्या आएगा, नेचुरल लॉग ऑफ टी, जिसकी कि डेफिनेट इंटीग्रल क्या है टी टू टी वन। तो एक बार हमने क्या रखा natural log of T two, फिर माइनस करके क्या रखा natural log of T one. तो लॉग ए माइनस बी का मतलब ए बटा बी, तो natural log of T two by T one ये सॉल्यूशन आया। ये इक्वेशन नंबर आपकी क्या बन गई है, नंबर चार। अब हम देखते हैं यहाँ पर इंटरनल एनर्जी के रेस्पेक्ट में कि इंटरनल एनर्जी जो है वो डिफाइन की जाती है एच माइनस पी वी से। अब इंटरनल एनर्जी एक एग्जैक्ट डिफरेंशियल है तो इसे हम इस प्रकार से लिख सकते हैं कि डी यू बराबर D H minus P D V minus V D P. Again by the use of first and second law, D U बराबर one by T D U plus P by T D V, तो यहाँ पर हम डी यू में ये जो सारी वैल्यू है उसे यहाँ पर रख देंगे। तो डी एस बराबर वन बाई टी बाहर रख दिया हमने ब्रैकेट के, और D H minus P D V minus V D P plus ये P D V by T हमने यहाँ पर रख दिया। ब्रैकेट के साथ में इन वन बाई टी को मल्टीप्लाई करते चले गए तो one by T D H minus P D V by T minus V D V by T plus P D V by T. अब आप देख सकते हो कि ये पॉजिटिव क्वांटिटी और ये नेगेटिव क्वांटिटी को हम यहाँ पर कैंसिल आउट कर सकते हैं। तो हमारे सामने क्या रह गया, डी एस बराबर one by T D H minus V by T D P, ये रह गया। और ये इक्वेशन नंबर आपकी क्या बन गई है, नंबर फाइव। आदर्श गैसों के केस में सीपी यानी कि स्थिर दाब पर ऊष्माधारिता को किस प्रकार से परिभाषित करते हैं कि ताप में परिवर्तन के सापेक्ष एंथैल्पी में परिवर्तन की दर कब स्थिर दाब पर क्या कहलाती है, स्थिर दाब पर ऊष्माधारिता कहलाती है। तो इसी तरह से एग्जैक्ट डिफरेंशियल होता है ये, तो डी एच बराबर सी पी बाई टी हम यहाँ पर लिख सकते हैं। तो सी पी बाई टी का मान हम यहाँ पर रख देंगे। ये इक्वेशन नंबर सिक्स है, तो सिक्स से डी एच का मान यहाँ हमने रख दिया, तो C P D T by T minus V by T D P, clear. V बराबर N R T by P, आदर्श के समीकरण से पी बराबर एन आर टी से वी निकाल लिया हमने, N R T by P, clear. तो T by T cancel out हो जाएगा, ये cancel out T by T, तो आपके पास में क्या आ गया, C P by T D T minus N R by P D P. Equation number ये आपकी सेवन। अगेन हमें ये पता है कि entropy is a function of temperature and pressure, जो कि हम entropy as a state function of temperature and pressure में हम देख चुके हैं। तो यहाँ पर ENTROPY को इस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं, डी एस बराबर del S over del T at constant P D T plus del S over del P at constant T D P. यहाँ से हम इन वेरिएबल्स को क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। इक्वेशन नंबर सेवन बन गई, तो सेवन और एट को कंपेयर करोगे तो आप देख सकते हो कि डी पी डी पी के जो वेरिएबल है आप कंपेयर करोगे तो del S by del P at constant temperature T बराबर minus N R by P, clear, minus N R by P. तो यहाँ पर ये जो टर्म है वो नेगेटिव में आई है, तो हम यहाँ कहे क्या कहेंगे कि किसी समतापी परिवर्तन के दौरान दाब में वृद्धि से ENTROPY का मान कम होता है। ये हमने यहाँ पर लिख दिया कि we see that in an isothermal change with the increase in pressure entropy of the system decreases, यानी कि ENTROPY गिरेगी। तो एग्जाम के अंदर क्या आता है कि किस प्रकार से सवाल पूछे जाते हैं कि ये पूछा जाता है कि कैसे सिद्ध करोगे कि किसी समतापी प्रक्रम या परिवर्तन के दौरान ENTROPY का मान दाब में वृद्धि के साथ घटता है, तो आपको ये प्रूव कर करके देना है। तो किसी निश्चित परिवर्तन के लिए हम इस इक्वेशन को क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे T one to T two और पी वन से पी टू। तो इंटीग्रेशन साइन लगा दिया हमने, टी वन से T two C P D T by T minus N R, P one से P two D P by P. Again one by T का differential natural log of T, इसी प्रकार से वन बाई पी का differential natural log of P, तो डेफिनेट इंटीग्रल है तो natural log of T two by T one इनका रिजल्ट आ जाएगा, इधर P two by P one इसका रिजल्ट आ जाएगा, ये आ गया C P natural log of T two by T one minus N R natural log of P two by P one, this becomes equation number ten.
तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर एक तो इक्वेशन नंबर फोर आई हमारी और एक प्रकार एक इक्वेशन नंबर टेन आई है, जहाँ पर हमने ENTROPY को एज ए फ़ंक्शन ऑफ़ पहले टेम्परेचर वॉल्यूम के रेस्पेक्ट में देखा और यहाँ पर अब हमने ENTROPY को देखा टेम्परेचर वॉल्यूम के रेस्पेक्ट में। तो वहाँ हमने क्या देखा था कि जब स्थिर आयतन पर हम वहाँ देखते थे समतापी परिवर्तन में स्थिर ताप पर, तो आयतन में वृद्धि से ENTROPY बढ़ती थी। यहाँ पर इस ये जो एक इक्वेशन पहले आई थी वहाँ आपने देखा होगा कि समतापी परिवर्तन में आयतन में वृद्धि से ENTROPY का मान बढ़ता था। ये इक्वेशन को आप एक बार मैं रिमाइंड करा दूँ, ये आप देख सकते हो यहाँ पर ये ये इक्वेशन ये आपकी काफ़ी पहले वाली स्लाइड में है। इक्वेशन, ये इक्वेशन ये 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 this equation, स्थिर ताप पर आयतन में वृद्धि होने से ENTROPY का मान बढ़ता है, ये पॉजिटिव क्वांटिटी है, ये पॉजिटिव क्वांटिटी है। तो इसी प्रकार से हमने यहाँ पर क्या देखा था कि स्थिर ताप पर दाब के सापेक्ष, ये हमने आगे की इक्वेशन के अंदर देखा हमने यहाँ पर कि ENTROPY का जो मान है वो क्या होता है, घटता है। दाब के रेस्पेक्ट में हमने यहाँ पर इसे देख लिया था, ये इस प्रकार से ये दाब के रेस्पेक्ट में हमने यहाँ पर इसे देख लिया। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि ENTROPY परिवर्तन विभिन्न प्रकार के यदि प्रक्रम हो, क्योंकि कई प्रकार के प्रक्रम होते हैं ऊष्मागतिकी में, समतापी प्रक्रम हो या समदाबी प्रक्रम हो या समायतनिक प्रक्रम हो, तो उन प्रक्रमों में जो आदर्श गैस की ENTROPY का मान जो है किस प्रकार से परिवर्तित होता है, इन सबको यहाँ पर हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं यहाँ पर ISOTHERML प्रोसेस में, तो हम यहाँ पर यूज में लेंगे बार बार वही इक्वेशन नंबर फोर एंड टेन को। समतापी परिवर्तन का मतलब क्या है कि डेल्टा टी बराबर जीरो, तो फ्रॉम इक्वेशन फोर एंड टू, ये इक्वेशन नंबर फोर थी और ये इक्वेशन नंबर टेन थी। तो जब आप देखोगे समतापी परिवर्तन है तो ये राशि और ये राशि ये जीरो हो जाएगी, तो डेल्टा एस बराबर आपके पास में ये बचेगा या ये बचेगा। इसका मतलब delta S at constant temperature बराबर N R natural log of V two by V one, क्योंकि यही बचा आपका, या बराबर minus N R natural log of P two by P one. तो नेगेटिव साइन हट जाएगा कब, जब आपकी इसे P one by P two कर दोगे। अब नेचुरल लॉग को हटाने के लिए बेस टेन में कन्वर्ट करेंगे तो 2.303 से मल्टीप्लाई करके लॉग लिख दिया करते हैं, तो इसे हमने इसे कन्वर्ट कर दिया डेल्टा एस टी बराबर two point three zero three N R log V two by V one बराबर two point three zero three N R log P one by P two. इसका मतलब अब यहाँ पर हमने आदर्श गैसों के लिए ENTROPY परिवर्तन स्थिर ताप पर ज्ञात कर लिया। तो एग्जाम के अंदर इनसे रिलेटेड जो न्यूमेरिकल्स है वो पूछे जाते हैं, जो कि बड़े आसानी के साथ में सॉल्व होते हैं। यानी कि ये एक अवस्था है प्रारंभिक और यदि ये कोई अंतिम अवस्था है तो दोनों में आयतन परिवर्तन दे रखा है, ये दोनों के लिए दाब का परिवर्तन दे रखा है, तो कितना ENTROPY परिवर्तन होगा वो हम यहाँ पर आसानी से ज्ञात कर सकते हैं।
ये क्वेश्चन नंबर नंबर इलेवन है। तो यहाँ आप देखोगे कि यदि डेल्टा वी पॉजिटिव है, यानी कि आयतन में वृद्धि होती है, तो नेचुरल है कि ENTROPY का मान बढ़ेगा। इसी प्रकार से डेल्टा वी नेगेटिव है तो नेचुरल है कि ENTROPY का मान भी घटेगा। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि आइसोबारिक प्रोसेस यानी कि कोई समदाबी प्रक्रम हो, तो समदाबी प्रक्रम के लिए आप यहाँ देख सकते हो कि डेल्टा पी बराबर जीरो होना चाहिए। तो इस इक्वेशन से ये जीरो हो जाएगा, तो आपके पास में क्या बच गया इक्वेशन नंबर दस से डेल्टा एस पी बराबर C P natural log of T two by T one. Base ten में कन्वर्ट कर लिया तो two point three zero three C P log T two by T one, equation number twelve. तो जब भी ताप में वृद्धि होगी तो ENTROPY का जो मान है स्थिर दाब पर क्या होगा, बढ़ेगा। इसी प्रकार से यदि आइसोचोरिक प्रोसेस हो यानी कि सम आयतनिक प्रक्रम हो जिसमें कि आयतन का मान जो है वो क्या रहेगा, स्थिर, तो इक्वेशन नंबर चार से हम देख सकते हैं कि यदि आयतन का मान स्थिर रहेगा तो ये हट जाएगा, तो आपके पास में ये बचेगा सिर्फ। तो डेल्टा एस वी बराबर C V natural log of T two by T one, base ten में कन्वर्ट किया two point three zero three C V log T two by T one, equation number thirteen. तो जब भी डेल्टा टी पॉजिटिव होगा, वृद्धि होगी, तो नेचुरल है कि उस केस के अंदर ENTROPY का मान क्या होगा, बढ़ेगा। सो थैंक यू। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर इस वीडियो लेक्चर के अंदर हमने ये देखा कि आदर्श गैसों के लिए ENTROPY परिवर्तन जो है वो किस प्रकार से होता है या उनके लिए ENTROPY को हम किस प्रकार से समझ सकते हैं। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम जो कि छोटा लेक्चर होगा और उसके अंदर हम ये देखेंगे कि आदर्श गैसों के मिश्रण की ENTROPY और उनके मिश्रण मिक्सिंग की ENTROPY किस प्रकार से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। So thank you.